हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Noor ka 🧐 Nazariya में। और देखिए आज हम बात करने वाले हैं Winter में लगाने वाले फूलों की। Winter में सबसे ज़्यादा फूल लगाए जाते हैं क्योंकि मौसम इतना अच्छा होता है तो हमें हैवी ब्लूमिंग मिलती है देखने के लिए। और इसमें Winter फ्लावर्स होते हैं जो कि बहुत जल्दी ही अपना लाइफ साइकिल पूरा करते हैं और हमें अच्छी ब्लूमिंग देते हैं। और फिर हम उनके Seed को सेव कर लेते हैं और नेक्स्ट ईयर उसी से Seed से प्लांट्स बनाते हैं। नहीं सेव कर पाते हैं तो आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, ऑफलाइन भी ख़रीद सकते हैं। ये देखिए जो मैं पैकेट्स आपको दिखा रही हूँ, ये सीड्स मैंने ऑनलाइन ख़रीदे हैं और ये सीड्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, अगर आप चाहें तो वहाँ से ख़रीद सकते हैं। ये मुझे 25 तरह की सीड्स या Beej मुझे फूलों के मिले थे। अब सोचिए 25 तरह के फूल अगर आप घर में लगा लेंगे तो आपका बगीचा कितना सुंदर दिखाई देगा, मतलब मस्त एकदम। और ये देखिए इन्होंने इसके नाम भी मेंशन कर रखे हैं पैकेट्स पे कि कितने हैं। तो ये निकल गया हमारा पिटारा, कितना सारा देखिए। और इसमें सबसे अच्छी बात कि फूलों की पिक्चर्स भी दी हुई हैं, नाम भी दिए हुए हैं और जो Seed की क्वांटिटी है वो भी ठीक है। और क्वालिटी की बात तो हम तब कर पाएंगे जब हम इसको उगा कर देखेंगे, क्योंकि ये मेरा भी फर्स्ट एक्सपीरियंस है कि मैंने ऑनलाइन इस तरह से सीड्स बाई किए हैं। नहीं है तो जो भी सीड्स अभी होते थे तो वही बार-बार ग्रो कर लेते थे। इसमें काफ़ी सारे सीड्स तो ऐसे हैं जिसके मैंने पहली बार ही नाम देखे हैं, सुने हैं और फूल देखे हैं। तो ये तो मैंने दिखा दिया अपना पिटारा और ये मैंने लिया था Flipkart से। तो अब आपको वन बाई वन बताते चलेंगे कि इसमें क्या क्या है। इसमें से कुछ तो ऐसे हैं जो 3 महीने में ख़त्म हो जाते हैं और फिर आप उसके सीड्स लगा देंगे तो वो फिर ग्रो कर जाएंगे प्लांट्स। ये देखिए फर्स्ट था हमारा आइस प्लांट, ये सेकंड वाला है रेड पॉपी सीड्स। और ये देखते जाइए, इस पे आपको पिक्चर्स भी दिखेगी। ये है गजेनिया के सीड्स, ये है नास्ट्रीशियम के सीड्स, इसमें नास्ट्रीशियम के 4 सीड्स हैं, काफ़ी हैं, एक भी ग्रो कर गया तो काफ़ी है। ये है हॉलीहॉक के सीड्स, इसमें एक स्टिक सी निकलती है फूलों की जो देखने में बहुत खूबसूरत लगती है। ये है स्वीट सुल्तान, ये तो मैंने फर्स्ट टाइम ही नाम सुना है स्वीट सुल्तान का और ये इसके सीड्स हैं। अब लगाने पर ही पता चलेगा कि ये किस तरह के फूल होते हैं या किस तरह से ग्रो करते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट है हमारा ये है स्वीट पी का। वो स्वीट पी भी सर्दियों में बहुत अच्छी लगती हैं देखने में। इसके मटर के समान ही सीड्स होते हैं। इसकी भी क्वांटिटी आप देखिए कितनी ज़्यादा है। तो इस तरह से तो मुझे Seed पसंद ही आए हैं और इनकी जिस तरह की पैकिंग है वो भी बहुत अच्छी है।
नेक्स्ट है सनफ्लावर, यानी कि सूरजमुखी। सूरजमुखी के अलावा भी आप ये देखिए, ये हैं कैलेडियम, नहीं कैंडी तो सॉरी, तो इसके भी फूल आप देखिए गुच्छों में सफ़ेद कलर के कितने अच्छे निकलते हैं। ये भी मैंने फ़र्स्ट टाइम ही सुना कौन सा फ्लावर है, ये लगाने पर पता चलेगा। तो आप भी मेरी तरह न्यू न्यू चीज़ें ट्राई करते रहें। और ये है स्वीट विलियम। स्वीट विलियम्स के फूल बहुत प्यारे लगते हैं, रेड कलर के, ये गुच्छों में खिलते हैं। और ये है सन गोल्ड, ये भी एक सनफ्लावर की वैरायटी है जो पूरी येलो होती है। ये है डेज़ी, ये छोटे छोटे से वाइट कलर के और येलो कलर के शेड के फूल होते हैं, बहुत प्यारे से। और ये हमारे नेक्स्ट हैं कैलिफोर्निया, देखने में तो ये भी बहुत प्यारे से लग रहे हैं। अब कैसे जब लगाएंगे तब देखते हैं कि क्या होता है। डायंथस, डायंथस के प्लांट्स बने बनाए भी मिल जाते हैं हमें नर्सरियों पे। अलाइसम भी मिल जाता है, ये अलाइसम, अलाइसम में भी कई कलर आते हैं। डहेलिया तो सबसे ज़्यादा सर्दियों का चहेता प्लांट है, जो कोई भी अगर प्लांट्स लेता है तो वो डहेलिया ज़रूर ख़रीदता है। ये है लोटस के Seed, ये देखिए कितने बड़े साइज़ के सीड्स हैं, ये तीन सीड्स हैं। और ये रहे गिप्सोफिला, I think सही प्रोनाउंसिएशन है। पैंसी, पैंसी की भी प्लांट्स हमें तैयार मिल जाते हैं और इसकी सीड्स देखिए कितने छोटे छोटे होते हैं। पैंसी के फ्लावर भी बहुत अच्छे लगते हैं। यह गोम्फ्रेना, गोम्फ्रेना में भी हमें बहुत से रंग मिल जाते हैं। कॉस कॉस्कॉम और ये है कैलेंडुला, कैलेंडुला के भी फूल देखने में बहुत प्यारे लगते हैं और सर्दियों में बहुत अच्छे से ये हमें हैवी ब्लूमिंग देता है। यह है सिलोसिया, और इससे पहले जो दिखाया मैंने वो था कॉस्कॉम, यानी कि इससे पहले मुझे भी नहीं पता था कि सिलोसिया और कॉस्कॉम दोनों अलग वैरायटी होती है। अब उगाने के बाद मैं इसके फ़र्क आपको ज़रूर बताऊंगी। और ये है कॉस्मॉस, कॉस्मॉस पे वाइट, पिंक, ऑरेंज, येलो काफ़ी कलर आते हैं और ये बहुत बढ़िया फ्लावर लगते हैं। यह है क्रॉसेंड्रा, क्रॉसेंड्रा भी स्टिक की तरह निकलता है I think, और इसके भी फूल देखने में बहुत प्यारे लगते हैं। तो अब लगाने की बारी है, जब कभी लगाऊंगी तो फिर आपके साथ शेयर करूंगी। इतने सारे सीड्स अगर आपको एक ही packet में मिल जाएं तो आपकी तो बल्ले बल्ले हो जाए। ये देखिए मैं काउंट कर रही हूँ कि ये कितने सारे हैं, और मैंने काउंट किया तो ये पूरे 25 थे, यानी कि जो सेलर है वो ट्रू सेलर है। वो ऐसा नहीं है कि उसने सिर्फ 25 कह दिए तो उसमें से 25 निकले या नहीं निकले, ये भी तो हमें मेंशन करना ज़रूरी होता है कि हाँ भाई निकले हैं 25। और 25 तरह के फूल अगर आप अपने घर में ही नर्सरी तैयार कर लें तो सोचिए कितने सारे गमले आप बना सकते हैं उससे। और जहाँ कहीं नर्सरियाँ नहीं होती हैं उन लोगों के लिए तो बीज ही एक सहारा होते हैं, जिससे वो अपनी Gardening करते हैं। इसी तरह मेरे भी सहारा ये Beej ही है। तो देखिए ये रहा मेरा Beej ka pitara. तो आप भी चाहते हैं तो इसको ज़रूर से Flipkart से बाई करें। और इसकी पैकिंग भी मुझे बहुत पसंद आई। एक प्लेन packet में ये अंदर था, उसके अंदर ये छोटे वाले पैकेट्स थे, ऊपर Flipkart का packet था। तो कुल मिला के ओवरऑल सब बहुत अच्छा है, बस इसका जर्मिनेशन रेट अच्छा हो तो और भी अच्छी बात है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप चाहें तो वहाँ से जाके ये आप बाई कर सकते हैं। तो बस इसी तरह मैं वीडियो बनाती रहती हूँ नए नए टॉपिक्स पे Gardening से रिलेटेड। अगर आपको पसंद आती हूँ तो आप लाइक ज़रूर कर दिया करें। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने और एडिट करने में, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और क्या कहते हैं, अगर आपकी किसी भी तरह की कोई जिज्ञासा है जो Gardening से रिलेटेड है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।